ये विदेशी नहीं, भारतीय Gilahari है। जी हाँ, सही सुना आपने। ये जो वीडियो में देख रहे हैं ये भारतीय मूल की Gilahari है, Indian palm squirrel. ये बहुत ही छोटा सा सुंदर जानवर होता है। इसकी लंबाई करीबन पूंछ तक एक फीट जितनी होती है। ये भारतीय Gilahari भारत के अलावा भी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और गर्म प्रदेशों में विशेष रूप से होती है। अगर आपके आसपास में कोई बड़ा पेड़ हो तो वहाँ ये आपको अवश्य ही देखने को मिल जाएगी। ये छोटा सा जानवर आमतौर पर शाकाहारी है। ये गेहूं, चावल, पेड़ की छाल, पेड़ के फल, पत्ते आदि खाकर जिंदा रहती है। देखो ये छोटा सा जानवर कितना खूबसूरत और सुंदर लगता है। ये अपने हाथों की सहायता से कुछ खा रहा है। इसकी पूंछ छः से सात इंच तक लंबी होती है। पूंछ के बाल भी बहुत मुलायम होते हैं। ये पेड़ पर चढ़ जाती है और एक से दूसरी डाली पर छलांग लगाकर तोड़ती है। लंबी छलांग लगाने के लिए पूंछ बैलेंस बनाती है। अगर आप इसके साथ अच्छा व्यवहार रखेंगे तो ये आपसे डरेगी नहीं। आपके क्षेत्र में इस Gilahari को किस नाम से जानते हैं ये कमेंट्स में बताएं। रामायण में एक प्रसंग आता है, भगवान श्री राम जब लंका पर चढ़ाई करने के लिए जाते हैं तब लंका में जाने के लिए कोई रास्ता तो था नहीं, तो इस कारण समुद्र पर पत्थरों द्वारा पुल बनाने का काम शुरू किया। पूरी वानर सेना दूर दूर से बड़े बड़े पत्थरों लाकर पुल बनाने के काम में लग गई। ये सब Gilahari ने देखा तो उसने सोचा, मैं भी अपना हिस्सा क्यों न दूं। ये सोचकर उसने ऐसा किया कि सीधी दौड़कर छलांग लगाई और फिर समुद्र के पानी में भिगोकर वापस रेत में आई। अपना गीला शरीर पूरा रेत में रगड़ती तो रेत पूरा शरीर पर लग जाती। उसी टाइम वो फिर समुद्र में जाती। ऐसा बार बार करते देख भगवान श्री राम का ध्यान उस पर गया और अति प्रसन्न हुए। बस उस वक्त से हिंदू धर्म में Gilahari को अति पवित्र माना जाता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस प्रकार की वीडियो हम आपके लिए लाते ही रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें।